स्टूडेंट्स, ये वाला वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए है जिन्होंने संडे को एग्जाम दिया या फिर अभी तक सोच रहे थे कि सर एक बार NEET 2021 हो जाए उसके बाद 2022 की तैयारी करेंगे। अब यदि आपको लगता है कि बहुत ज्यादा टाइम बाकी है NEET 2022 में, तो जरा ये चीज समझ लीजिए, साढ़े सात महीने बचे NEET 2022 में, इसका मतलब करीब 32 हफ्ते, 96 चैप्टर, इसका मतलब हर हफ्ते में 3 चैप्टर खत्म करना है, ठीक है, हर हफ्ते में 3 चैप्टर खत्म करना है। यदि बिल्कुल NEET का जिस दिन एग्जाम होगा मई में एक्सपेक्टेड है, ये अजम्पशन है कि मई में एक्सपेक्टेड है। कोरोना की जिस टाइप की सिचुएशन लग रही है, जिस टाइप का वैक्सीनेशन ड्राइव चल रहा है, जितने लोग इंडिया में हो गए हैं वैक्सीनेट, उससे लग रहा है कि अब चीजें सफिशिएंटली कंट्रोल में रहेंगी और गवर्नमेंट चाहेगी कि मई में एग्जाम हो जाए। जैसा मैंने आपको पहले भी कहा है, क्यों इलेक्शंस मई में होते हैं, क्यों बड़ी-बड़ी चीजें मई में होती है जहां पे बहुत सारे लोग होते हैं, क्योंकि मई से पहले कंट्री के बहुत सारे इलाकों में सर्दी पड़ती है और मई के बाद बहुत सारी जगहों पे बरसात होती है। तो आइडियल टाइम बड़ी चीजों के लिए मई है और NEET एक बड़ा एग्जाम है, छा-, अ, 16 लाख लोग इस एग्जाम को देते हैं, है ना। तो मई के हिसाब से साढ़े सात महीने बचे, हर हफ्ते 3 चैप्टर पढ़ने पर, खत्म करने पड़ेंगे, ठीक है। मैं आपको बताऊंगा अभी चैप्टर खत्म करने का मतलब क्या है। हमने इस वजह से नया शेड्यूल पब्लिश कर दिया है which starts on 19 सितंबर 2021। काफी सारे स्टूडेंट जो हमारा ऑनलाइन कोर्स ज्वाइन कर रहे थे कह रहे थे सर अब एक शेड्यूल दे दीजिए, हमें अपनी गलतियां पता चल गई, अब हम मेहनत करके नहीं हो पाया इतना रह गए, बचे हुए टाइम में कर लेंगे, ठीक है। तो हमने एक नया शेड्यूल पब्लिश कर दिया है। अब मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि यह शेड्यूल पब्लिश करना या आप हमारा कोर्स ज्वाइन करना करते हैं वो क्यों सफिशिएंट नहीं है और उसके अलावा क्या चीजें होना जरूरी है, ठीक है। तो आपको पहली चीज ये समझ लेनी है कि NEET जैसा एग्जाम, अभी आपने संडे का एग्जाम दिया, ये आपको समझ में आ गया होगा, टाइम चाहिए। हबड़ दबड़ में एंड में बहुत मेहनत करके कुछ नहीं होता, कंसिस्टेंटली हर रोज मैराथन की तरह दौड़ना होता है। हर रोज जितने भी आप किलोमीटर डिसाइड करें पर उतना नहीं दौड़ेंगे तो एंड में नहीं होगा, एंड में बहुत तेज रफ्तार लगानी पड़ेगी और आप उसेन बोल्ट नहीं है, ठीक है। दूसरी चीज, इस समय पे आपको you should know your mistakes. आपने जो, यदि आपने 2021 का एग्जाम लिखा और अब 2022 के बारे में सोच रहे हैं, मत करिए, करिए तैयारी चालू जब तक आपको अपनी मिस्टेक्स नहीं पता, ठीक है। और मिस्टेक्स किस टाइप की, सिली मिस्टेक कुछ नहीं होती, ठीक है। एग्जाम जाते समय उस दिन टेम्परामेंट नहीं था, नहीं परफॉर्म कर पाए, नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता। ज्यादातर मिस्टेक क्या है, आपने प्रॉपरली थ्योरी नहीं समझी, क्वेश्चन प्रैक्टिस करना चालू कर दिया, थ्योरी तो समझी क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं किया, और थ्योरी समझी क्वेश्चन प्रैक्टिस किया पर मॉक टेस्ट नहीं लगाए क्योंकि टाइम का प्रेशर था। तो ये गड़बड़े नहीं हो सकती हैं वापस, ठीक है।
तो आप अपनी गलतियों को पहचान गए और आप उन्हें कैसे फिक्स करेंगे, यदि आपके दिमाग में ये क्लियर नहीं है तो इतने टाइम में ये सब नहीं हो पाएगा। आपको ये भी सोचना पड़ेगा कि क्या मुझे सच में पूरे 96 चैप्टर पढ़ने की जरूरत है, क्या मैं जीरो लेवल पे हूं या फिर मेरा ऑलरेडी एक लेवल है, मैं 400 पे हूं, 450 पे हूं, 300 पे हूं, 350 पे हूं और मुझे पता है ये ये चीजें मुझे आती हैं और मुझे इतनी चीजों के लिए इतना टाइम देना है और बची हुई चीजों के लिए इतना टाइम देना है। ये वाला एस्पेक्ट अपने स्केड्यूल को कैसे ऑर्गेनाइज करें ये मैं इस वीडियो में कवर नहीं करूंगा, ये मैं आपको कहूंगा सोचो जरा, और कल आपको वीडियो में डिटेल ये जो शेड्यूल हमने बनाया है इसका लॉजिक और आप टारगेट दो दो हफ्ते के कैसे सेट करके आगे बढ़ सकते हैं, अपनी तैयारी को कंट्रोल में कर सकते हैं, ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, वो मैं कल वाले वीडियो में बताऊंगा। पर अभी के लिए आपको अपने दिमाग में सबसे पहले यह बैठा लेना है, बत्तीस हफ्ते छियानवे चैप्टर ये सफिशिएंट टाइम नहीं है। यदि आप टाइम पास करेंगे, फालतू चीजों के अंदर टाइम लगाएंगे तो गेम हो जाएगा। आपके लिए जरूरी है कि आप अपनी गलतियां पहचानें, आप फिगर आउट करें उसे कैसे फिक्स करेंगे और तैयारी करना चालू करें। काफी सारे स्टूडेंट जिन्होंने हमारा कोर्स ज्वाइन किया उन्होंने रिक्वायरमेंट था, मैंने दे दिया है। अब ये समझिए कि आपको कितने घंटे डेली पढ़ना है, इस सवाल का जवाब देखते हैं। आपको थ्योरी करनी है NEET को क्रैक करने के लिए, आपको उसका एप्लीकेशन है ना, क्योंकि NEET के एग्जाम में थ्योरी नहीं आती है, पार्ट मार्किंग नहीं मिलेगी। आपने एक लाइन अच्छी लिखी थी, वाह बेटे, एक नंबर पांच नहीं, एमसीक्यूज है, तो थ्योरी की एप्लीकेशन, एमसीक्यू प्रैक्टिस और आपको मॉक टेस्ट लगाना है, करीब 20 मॉक टेस्ट, ठीक है। थ्योरी का मतलब वीडियो देखते हुए नोट्स लिया, फिर एनसीईआरटी पढ़ा, डायरेक्टली एनसीईआरटी पढ़ेंगे, समझेंगे नहीं, लाइनों को रट लेंगे, सिलेक्शन नहीं होगा। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ऑन एन एवरेज हर एक चैप्टर में इसके तेरह घंटे, इसके तीन घंटे, तो टोटल हो गए सोलह घंटे। सौ से डेढ़ सौ क्वेश्चन फिजिक्स केमिस्ट्री के चैप्टर में, दो सौ से ढाई सौ क्वेश्चन एवरेज बायो के चैप्टर में, और स्ट्रिक्टली रिस्ट्रिक्ट करिए NCERT बेस्ड क्वेश्चन में। यदि आपने NEETprep.com पे कोर्स ज्वाइन किया है, क्वेश्चन कोई आपने चैप्टर सेलेक्ट किया, एनसीईआरटी फिल्टर लगा लीजिए, सिर्फ वही सवाल लगाने, उसमें भी पहले इजी फिर मीडियम। आप जानते हैं मैं क्या बात कर रहा हूं। तो इसके अंदर करीब सात घंटे लगेंगे। फिजिक्स केमिस्ट्री का चैप्टर सौ से डेढ़ सौ क्वेश्चन में सात घंटे, या दो सौ से ढाई सौ क्वेश्चन बायो का चैप्टर है सात घंटे। यहाँ पे हमें स्पीड बिल्डअप नहीं करनी, स्पीड वहां पे बिल्डअप करनी है, इसमें जल्दबाजी मत करना। ये मत कहना सर इतने टाइम में करेंगे तो NEET में कैसे होगा, नहीं भाई आप प्रैक्टिस कर रहे हो तो आराम से करो, जल्दबाजी नहीं करनी। बीस मॉक टेस्ट ट्वेंटी आवर्स ईच है ना, तो इसका मतलब हो गया चार सौ घंटे। अब ये ट्वेंटी आवर्स कैसे है जरा समझ लीजिए। मॉक टेस्ट में लगे तीन घंटे, मॉक टेस्ट से पहले रिवीजन और मॉक टेस्ट के बाद पोस्टमार्टम, है ना। तो लेट्स से 3 घंटे का पोस्टमार्टम और 14 घंटे का रिवीजन, तो ये टोटल हो गया 20 घंटा, है ना। तो 400 घंटे यहां पे, 16 और 7 23, तो कैसा हो गया हमारा थ्योरी प्लस क्वेश्चन प्रैक्टिस, है ना। ये मैंने आपको बताया 16 और 7 23, 23, 96 चैप्टर्स, अप्रोक्सीमेटली 2200 आवर्स, ठीक है। और मॉक टेस्ट के 400 घंटे, तो टोटल आपकी प्रिपरेशन हो गई अप्रोक्सीमेटली 2500 से 2600 घंटे की। यदि आप इसे 32 हफ्ते से डिवाइड करते हैं, ठीक है, तो आपका आ जाएगा, यहां पे मैं जरा लिख देता हूं, ठीक है, यहां पे जरा लिख देता हूं इसको, आप 32 वीक्स में इतनी तैयारी करनी है, तो इसका मतलब हो गया अराउंड 80 आवर्स पर वीक, है ना। इसका मतलब अप्रोक्सीमेटली हो गया 11.5 घंटे पर डे, और ये बहुत ज्यादा है पर डे अगले 7.5 महीने के लिए, ये मुश्किल काम है। सवाल था how many hours to study daily to crack NEET 2022। अब आपको दिमाग लगाना पड़ेगा यहां पे, यहां पे आपको यह सोचना पड़ेगा मुझे लिविंग वर्ल्ड आता है, मुझे बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन आता है, मुझे प्लांट किंगडम पढ़ता है, लिविंग वर्ल्ड और बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन के लेक्चर नहीं देखता, एनसीईआरटी नहीं पढ़ता, डायरेक्टली क्वेश्चन प्रैक्टिस करता हूं, क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लिए, हो गए क्वेश्चन 90% सही, इसका मतलब आता है आगे बढ़ गया, पर प्लांट किंगडम के अच्छी तरह वीडियो देखूंगा। तो ये वाली फ्लेक्सिबिलिटी आपको जो कोर्स ज्वाइन करना है उसमें ये चीज देखना है कि इसमें एक सीक्वेंस से चल रहा है या मैं अपनी सीक्वेंस डिसाइड कर सकता हूं। यदि आप बिल्कुल एक एक सीक्वेंस पे चल के करेंगे तो आपको 11.5 घंटे daily for next seven and half month, this is tough, हो नहीं पाएगा शायद। आपको इसको रिड्यूस करके डेली का 8 से 9 घंटे पे लेके आना है, और उसको करने के लिए आपको यह डिसाइड करना पड़ेगा हाँ मुझे इतना आता है और मैं इस वाले में पूरा पूरा करूंगा, वीडियो देखते हुए नोट्स लूंगा, एनसीईआरटी पढ़ूंगा, क्वेश्चन प्रैक्टिस करूंगा और टेस्ट दूंगा। हम रेकमेंड करते हैं हर 2 हफ्ते में टेस्ट देना, टारगेट सेट कर करके पढ़ाई करना, शेड्यूल के हिसाब से चलना। ये शेड्यूल है जो NEETprep.com पे अवेलेबल है। आप NEETprep.com पे जाएंगे, शेड्यूल पे क्लिक करेंगे, ठीक है, और ये जो शेड्यूल है NEET 2022 one year, sorry one year late start schedule starting 19 सितंबर, ठीक है। तो यहां पे जीओसी से ये वाला शेड्यूल चालू होता है, 3 अप्रैल तक जाता है, ठीक है, और आपको एक महीना रिवीजन के लिए देता है। तो मैं आपको कल इस शेड्यूल का लॉजिक बताऊंगा, मैं आपको बताऊंगा इस शेड्यूल के हिसाब से दो-दो हफ्ते का टारगेट सेट करके आगे कैसे बढ़ सकते हैं। बट स्टूडेंट्स अपने दिमाग में सबसे पहले ये चीज डाल लीजिए यदि आप प्रॉपरली नहीं पढ़ेंगे, you are running out of time. यदि आप अभी भी डिस्ट्रैक्शंस में पड़े रहेंगे, you are running out of time. तो मैं आपसे वापस बोलना चाहता हूं, यदि आपने अपनी गलतियां आइडेंटिफाई कर ली है, वीडियो के कमेंट सेक्शन में डाल दीजिए और बता दीजिए कि कैसे आप इंश्योर करेंगे वापस नहीं होगा। दूसरी चीज, ये तैयारी अपने आप नहीं होगी। हमारा कोर्स ज्वाइन करें या किसी और का कोर्स ज्वाइन करें, पर कोई अच्छा कोर्स ज्वाइन कर लीजिए और उसके साथ लग जाइए। जो एग्जैक्टली शेड्यूल फॉलो करना है उसे फॉलो करना चालू कर दीजिए। और तीसरी चीज, आप अफोर्ड नहीं कर सकते हैं डिस्ट्रैक्ट होना। बहुत सारे डिस्ट्रैक्शन घूम रहे हैं। NEET का एग्जाम पोस्टपोन होगा या नहीं होगा, होगा या नहीं होगा, वो आप, अ, डिसाइड नहीं कर सकते। जो डिसाइड करेगा आपको बता देगा, उसके हिसाब से सोच लेना। पर आप अपना टाइम अफोर्ड, अ, टाइम वेस्ट करना अफोर्ड नहीं कर सकते। आपको पता है आप कट ऑफ स्कोर के पास में नहीं है, तो आप ये सोच रहे हैं कि किसी तरह से जादू होगा, हो जाएगा, मुश्किल है। इसका मतलब यदि आप लेट से लेसर देन आपका 550 है, ठीक है, तो जनरली स्पीकिंग आप, मैं आपको यह बता सकता हूं कि किसी भी जगह पे गवर्नमेंट कॉलेज में स्टेट काउंसलिंग के थ्रू भी मिलना मुश्किल होगा, ठीक है। तो आप अपने दिमाग में लगा लीजिए, आपको लगता है 550 में फिर भी चांस है। मैं ये पूछना चाहता हूं, चलिए जो स्टूडेंट्स 500 के नीचे और आपको एमबीबीएस ही करना है, ठीक है, आप क्यों अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं जब 7.5 महीने बचे हैं। इस वीडियो के थ्रू मैं आपको ये कहने की कोशिश कर रहा हूं, आप अपनी चीजें प्लान आउट करना चालू कर दीजिए, पढ़ना चालू करिए, अपनी जो गलतियां आइडेंटिफाई करिए उन्हें फिक्स करिए और आगे बढ़िए, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगी। आपको यदि मेरे से बात करनी है हमारे ऑनलाइन कोर्स के बारे में, ये मेरा नंबर है, आप मुझे इस पे व्हाट्सएप कर सकते हैं। यदि मेरा डायरेक्टली कॉल नहीं लग रहा है या आप मुझे कॉल भी कर सकते हैं, और मैं आपको कोशिश करूंगा समझाने की कैसे आप हमारे ऑनलाइन कोर्स से NEET 2022 की तैयारी कर सकते हैं। बट स्टूडेंट्स अगेन इंपॉर्टेंट यह है, आप फर्दर डिले नहीं कर सकते हैं, इसी समय से तैयारी करना चालू करिए, नहीं तो बहुत लेट हो जाएगा। ठीक है बच्चों।